Commercial Bank of Dubai. Guys, C B D bank तो अच्छा है, जीरो बैलेंस है, सर्विसेज भी adcb Bank की तरह ही है, लेकिन जो बात adcb Bank में थी वो बात CBD Bank में नहीं है। जी हाँ दोस्तों, CBD Bank का ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन, यानी कि आप दुबई से बाहर हैं या आपके पास आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर नहीं है, तो उस बेस में आप आपको अकाउंट को किस तरीके से ट्रेस करेंगे, किस तरीके से अकाउंट की एक्टिविटीज चेक करेंगे, या आपको मनचाहे स्टेटमेंट या उसी से रिलेटेड कोई भी चीज़ें की ज़रूरत है तो आप खुद से online banking पे जा करके जो है देख करके सारी चीज़ें कर सकते हैं। लेकिन सवाल और प्रॉब्लम्स ये आती है कि ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करें तो करें कैसे। CBD Bank में हम इसी तरीके से कर पाते थे, लेकिन इस बैंक में ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन या ऑनलाइन पे जा करके अपना अकाउंट ऑनलाइन एक्टिव करना बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम का काम है। मैंने खुद जब मैंने इसको ट्राई किया था तो समझ लीजिए एक घंटे के परेशान होने के बाद में जाकर के मैं लास्ट में अपना ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर पाया हूं, अपना ऑनलाइन अकाउंट को लॉगिन कर पाया हूं। तो चलो आपको लेके चलते हैं अपने पीसी स्क्रीन में और आपको सारी चीज़ें समझा देते हैं।
सब्सक्राइब कीजिए Raza tech web को और सेलेक्ट कीजिए ऑल नोटिफिकेशन ताकि आप रहें हमेशा अपडेट और मोटिवेट।
सिंपली आपको W W dot C B D dot A E पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप C B D dot A E पे लॉगिन करेंगे, लॉगिन करने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको नज़र आएगा। तो सिंपली आपको यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करना है। जो रेड कलर का बटन है यहाँ पे सीधा सीधा लॉगिन करेंगे। मुझे उम्मीद है कि आप में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो अपना यूज़र आईडी एंड पासवर्ड भूल गए होंगे। जिनको अपना यूज़र आईडी पासवर्ड याद है तो वो यहाँ पे डाल करके सीधा कंटिन्यू पे क्लिक कर लें। जिनको यूज़र आईडी पासवर्ड भूल गया है यहाँ पे फॉरगॉट यूज़र आईडी पे क्लिक करें। जैसे ही आप फॉरगॉट यूज़र आईडी पे क्लिक करेंगे कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको नजर आएगा। यहाँ पे सिंपली आपको डेबिट कार्ड पे क्लिक करना है। ये यहाँ पे पूछ रहा है कि किस तरीके से आप यूज़र आईडी अपना रिट्राइव करना चाहते हैं, तो यहाँ पे आप डेबिट कार्ड पे क्लिक करके कंटिन्यू पे क्लिक करिए। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पूछ रहा है इंटर your account या कार्ड डिटेल्स, अपना अकाउंट नंबर यहाँ पे डालना है आपको। सिंपली मैंने यहाँ पे अपना अकाउंट नंबर डाल दिया। डालने के बाद ये जो कैप्शन में लिखा हुआ है यहाँ पे हम डाल देंगे। डालने के बाद सिंपली सबमिट पे क्लिक करेंगे। जैसे हमने सबमिट पे क्लिक किया है थोड़ा सा प्रोसेसिंग लगेगा। प्रोसेसिंग लगने के बाद यहाँ पे एक ओ टी पी डाल देना है। यहाँ पे ओ टी पी डालने के बाद हम सीधा सबमिट पे क्लिक करेंगे। सबमिट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे पूछ रहा है four digit debit card pin. तो अगर आपने अभी तक अपना डेबिट कार्ड पिन नहीं बनाया है तो ये एप्लीकेशन एक्टिवेट नहीं कर पाएंगे। तो अगर आपने बना लिया है तो डेबिट कार्ड पिन डाल दो। यहाँ पे डेबिट कार्ड पिन डालने के बाद कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। जैसे ही हमने कंटिन्यू पे क्लिक किया है इसके बाद यहाँ पे देखिए हमने अपना सक्सेसफुल यूजर आईडी बना लिया है। हमने अपना यूजर आईडी लिख लेने के बाद यहाँ से सिंपली क्लोज कर। अब यूजर आईडी हमने डालने के बाद सिंपली यहाँ पे रिसेट your forget password पे क्लिक करके एक बार हम पासवर्ड भी अपना रिसेट कर ही लेते हैं। सिंपली यहाँ डेबिट कार्ड पर क्लिक करके कंटिन्यू करेंगे। सेम सारे प्रोसेस उसी तरीके से हैं। हम अपना यूजर आईडी डाल देंगे यहाँ पे।
यूज़र आईडी डालने के बाद एक कैप्शन में जो चीज़ें लिखी हुई है वो यहाँ पे हम डाल देंगे। डालने के बाद सीधा सबमिट पे क्लिक करेंगे। सबमिट पे जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे देखिए थोड़ा सा प्रोसेसिंग चल रहा है। प्रोसेसिंग चल
यहाँ पे फोर डिजिट पिन के साथ सिक्स डिजिट का टोकन कोड चाहिए, तो चलो देख लेते हैं टोकन कोड कैसे बनाएंगे।
उसके लिए सिंपली आपको जो है आपका CBD bank लॉगिन करना है। जिसे लॉगिन करने के बाद मैंने फिंगरप्रिंट से किया है, अगर आपने पासवर्ड से किया है तो पासवर्ड से लॉगिन कर लीजिए। लॉगिन करने के बाद आप देख पाएंगे यहाँ पे मोर पे क्लिक करना है। मोर पे क्लिक करने के बाद my profile में क्लिक करना है। जैसे ही आप my profile पे क्लिक करेंगे यहाँ पे देख सकते हैं सिक्योरिटी लिखा हुआ है। सिक्योरिटी पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे लास्ट ऑप्शन में लिखा हुआ है सिक्योर टोकन। सिक्योर टोकन में आप सिंपली क्लिक कीजिए। जैसे ही आप सिक्योर टोकन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे देखिए एक्टिवेट now पे क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे अपना डेबिट कार्ड का पिन डालिए। डेबिट कार्ड का पिन डालने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक कीजिए। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे लिख के आ रहा, नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ से थोड़ा प्रोसेसिंग ले रहा है। प्रोसेसिंग के बाद यहाँ पे क्या लिखा है, इंटर फोर डिजिट पिन। अब यहाँ पे सिक्योर पिन डालना है आपको, तो सिक्योर पिन जो है मैं वहाँ पे डाल देता हूँ। सिक्योर पिन डालने के बाद हम यहाँ से नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे यहाँ पे देखिए ऑल डन। अब देखिए यहाँ पे सिक्योर पिन हो गया। व्यू टोकन कोड, हम टोकन कोड यहाँ से व्यू कर लेते हैं। हमारे रजिस्टर मोबाइल नंबर पे भी एक मैसेज आएगा। ये टोकन कोड जो बगल में आपको सर्कल दिख रहा है ये कंप्लीट होने तक आप ये टोकन कोड यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद अगर आप ये टोकन कोड यूज़ कर रहे हैं तो फिर से टोकन कार्ड चेंज हो जाएगा।
आपके मोबाइल में जो टोकन कोड है वो आप यहाँ पे आप सिंपली पहले पिन डालिए फिर टोकन कोड डालिए। मैंने पिन और टोकन पिन दोनों भी डाल दिया। डालने के बाद हमने सबमिट पे क्लिक कर दिया है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए हमारा नया पासवर्ड जनरेट करने का ऑप्शन आ गया है। मैंने यहाँ पे देखिए अपना पासवर्ड डाल दिया। डालने के बाद चेंज पासवर्ड पे क्लिक कर लेंगे।
गाइस जैसा कि आपने देखा मैंने जो यूज़र आईडी और पासवर्ड बनाया था वही यूज़र आईडी और पासवर्ड डाल करके मैं सीधा कंटिन्यू पे क्लिक कर लूँगा।
का ऑनलाइन बैंकिंग ओपन कर लिया है। adcb online banking open करने के बाद हमारा देखिए कुछ इस तरीके का इंटरफेस नजर आएगा। लास्ट विजिट का ईमेल आईडी, एमरेस आईडी, सारी चीज़ें हमको आसानी से समझ आएगी। इसकी कंप्लीट रिव्यू की वीडियो बहुत जल्द मेरे चैनल पे अवेलेबल होने वाली है, मैं आपको उसमें बताऊंगा।
गाइस आपने जिस तरीके से मैंने छोटे छोटे पॉइंट्स को डिटेल्स में समझाया है, अगर इससे रिलेटेड कुछ भी क्वेरी है तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो लाइक कर लेना ताकि हमारी इंफॉर्मेटिव वीडियो आपको आसानी से मिल जाए। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय।